नमस्कार वन इंडिया हिंदि में आपका स्वागत है दिवंगत अभिनेता शशान सिंग राजपूत की मौत के बाद से NCB ने अपना सख्त रुख अपना रखा है ड्रक्स को लेकर कई फिल्म सितारों के घर पर छापे मारी कर चुकी है शनिवार को NCB ने मशूर कॉमेडियन और अभिनेतरी भारती सिंग के घर पर भी छापे मारी की जहां से गांजा बरामत किया गया फिल्हाल भारती सिंग को गिरफतार कर लिया गया है उनके पती से पूस्ताच जारी है भारती सिंग छोटे पर्दे की मशूर कॉमेडियन है उन्हें अपनी जिंदगी में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा है छोटी उम्र में ही उनके पिता का निधन हो गया था इसके बाद उन्होंने अपनी मा के साथ काफी लंबा संघर्ष किया था भारती सिंग के पंजाब से मुंबई पहुशने के पीछे उनकी कई सालों की महनत थी भारती सिंग ने एक अखवार से बात करते हुए बताया था कि जब उन्हें लाफ्टर चैलेंज के लिए चुना गया था तो लोगों ने बाते बनाना शुरू कर दिया था उनकी मा से लोग कहते थे कि अगर इसको मुंबई लेकर जाओगी तो इसकी शादी नहीं हूपाएगी लोगों की बातों से भारती की मा की हीमत नहीं टूटी माने कहा मैं अपनी बेटी को एक बार तो जरूर मुंबई लेकर जाओंगी क्योंकि मैं नहीं चाहती कि इसके मन में कहीं ये बात रह जाए कि एक मौका मिला था लेकिन मेरी मम्मी मुझे लेकर नहीं गई भारती ने बताया था छे महिने तक मैंने मुंबई में रहकर लाफटर चैलेंज के लिए बहुत महनत की कब भारती सिंग दुनिया के लिए एक बड़ा नाम बन गई पता ही नहीं चला सच बताओं तो टीवी पर आने से पहले मैंने बहुत संखर्ष किया मैंने कॉलेज में स्पोर्स में दाखिला लिया था ताकि मेरी फीस माफ हो सके मैं सुभा पाँच बजे अभ्यास करने जाया करती थी तब मुझे रोज खाने के कूपन मिला करते थे जिन से दूसरी लड़कियां रोज जूस पी लिया करती थी कपिल चर्मा के कहने पर ही भारती ने आडिशन दिया और वो मुंबई के लिए शॉर्ट लिस्ट हो गई तब भारती ने पहली बार फ्लाइट से यात्रा की थी लाफ्टर चैलेंज के बाद भारती सिंग की किसमत खुल गई और वो आज एक अच्छे मुकाम पर है फिलहाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप बने रहे वान इंडिया हिंदी के साथ